जननायक जनता पाल्टी अध्यक्ष दुशियन चोटाला ने कल दिली में पाल्टी कारकानी की बैठक बुलाई है। इस बैठक में तै होगा कि जेजेपी भाल्टी जनता पाल्टी या कॉंग्रेस में किसे समाठन देगी। साथ ही नई सरकार के लिए जेजेपी के रुख को भी तै किया जाएगा दुशेन चोटाला ने कल दिल्ली में जेजेपी कारकानी की बैठक बुलाई है साथ ही जेजेपी सरकार में शामिल होगी या नहीं इस पर भी फैसला लिया जाएगा जेजेपी की बैठक दुश्यन चोटाला के दिल्ली में सरकारी आवास 18 जनपत पर होगी वहीं दुश्यन चोटाला ने कहा कि उन्होंने किसी से बात नहीं की है अंतिम आंकडे आने के बाद ही फैसला लिया जाएगा वहीं हरियाना में जन्नाई जन्ता पार्टी पूरे जोश में नजर आ रही है पार्टी को अब तक के नतीजों में 10 सीटों पर बढ़त दिखाई दे रही है जेजेपी की कारकलताओं का उस्सह चरम पर है उन्होंने जिन्द में जम कर आतिशवाजी कर खुशिया मनाई सूत्रों का कहना है कि जेजेपी ने सीएम पर के बदले कॉंग्रिस को समर्थन देने की बात कही है बतारे कि हरियाना में 90 विदान सबा सीटों पर 21 ओक्टूबर को मद्दान किया गया था हाला कि मतगरना में हरियाना में किसी भी पार्टी को बहुमत हासिल भोता दिखाई नहीं दे रहा है हरियाना में कॉंग्रिस और विजेपी के बीच कड़ी टकर देखी जा रही है चुनिंदा गंटों की बात है हरियाना अपना बविश्य मत पेटियों में डाल चुका है ट्रेंड्स दीरी दीने आने लग जाएंगे मर ये विश्वास है एक एक कारेकरता की जो मेहनत है ग्यारा महिनों का जो संगरशील सफर है आज हरियाना बदलेगा हरियाना परिवर्तन की रा पर चलेगा हरियाना के अंदर एक नया उदेगा और ये विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि हर्याना परदेश के सत्ता की जो विधान सभा की जो चाबी होगी वो जन्नाएक जन्ता पार्टी के हाथ में होगी और तो समय बताएगा कि जन्ता ने किस रुख अपना किया है मगर मेरा ये मानना है कि जो प्यार एक-एक वोटर का मिला जिस तरीके से ताकत एक-एक वोट करेंगी और सत्ता की चाबी जो होगी वो जन्नाएक जन्ता पार्टी के आता है कि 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 कि